Hello friends, welcome to my channel, I am Rohit. आज हम आपके सामने एक नई प्रॉब्लम्स को डिस्कस करने वाले हैं। तो प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव क्या है, आपको एक प्रोग्राम लिखना है to convert an input temperature in celsius into equivalent Fahrenheit value. ठीक है, यानी आपको इस प्रोग्राम में एक इनपुट वैल्यू लेनी है, इनपुट temperature लेना है जो किस यूनिट में होगा, celsius में होगा, और आपको उसके इक्विवेलेंट fahrenheit यूनिट में उसकी वैल्यू कैल कंप्यूट करनी है, कन्वर्ट करनी है। ठीक है, तो अगेन जैसा कि मैं बार बार कहता हूँ, सबसे पहले इस प्रोग्राम में आप ये पहचानिए कि कितने इनपुट हैं और कितने आउटपुट हैं, और इसके बाद इनपुट से आउटपुट तक पहुँचने का हम लॉजिक सोचते हैं। तो सबसे पहले ये आपका प्रोग्राम मान लीजिए आप लिखने वाले हैं, तो इस प्रोग्राम के अंदर इनपुट आपको क्या देना है, इस प्रोग्राम में आपको इनपुट क्या देना है, साफ साफ दिया है, एक temperature देना है इनपुट जो किस में होगा, celsius में। ठीक है, और आपको आउटपुट में क्या होगा, एक ही आउटपुट है, इसी celsius की इक्विवेलेंट वैल्यू जो fahrenheit में होगी। ठीक है, तो आपको एक इनपुट है और एक आउटपुट है, अब बीच में आपको इससे इसमें कन्वर्ट करने का लॉजिक लिखना है। तो अब सबसे पहले देखिए हम यहाँ पर लॉजिक इसका कैसे होगा। सो आपको पता है, फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए कि celsius और fahrenheit में क्या इंटर रिलेशनशिप है। तो C by five is equal to F minus thirty two divided by nine, ये मैथमेटिकल फार्मूला होता है जो celsius और fahrenheit में आपका रिलेशन देता है। तो आपको celsius इनपुट के तौर पे देना है, celsius की वैल्यू आपको दी जाएगी, आपको ये निकालना है। तो एफ को सेपरेट कर लेते हैं। एफ को सेपरेट कैसे करेंगे, so F is equal to क्या हो जाएगा, नाइन इधर जाएगा, नाइन बाई फाइव सी और प्लस थर्टी टू। ठीक है, so nine by five C plus thirty two, तो एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी ये। सो एक तरह से ये फॉर्मूला बनता है आपका, celsius में अगर वैल्यू दी गई हो तो उसकी fahrenheit को कैलकुलेट करने का तरीका। ठीक है, जल्दी से हम प्रोग्राम देखते हैं इसका। So hash include S T D I O dot H, ये दो फाइल हम लिंक कर लेते हैं। अगेन जैसा कि मैंने बताया, अगर आप जी सी सी में काम कर रहे हैं, जी सी सी कंपाइलर पे, तो ये आपको लगाने की जरूरत नहीं है। टर्बो सी में काम कर रहे हैं तो ये दोनों आपको लगाना होगा सी के प्रोग्राम के लिए। सो वॉइड मेन, जहाँ से हमारे प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन चालू होगा, मेन फंक्शन। इनपुट क्या होना चाहिए, एक वैल्यू जो celsius में, आउटपुट क्या होना चाहिए, एक वैल्यू जो fahrenheit में हो। सो मैं दो फॉर दो वेरिएबल यहाँ पे डिक्लेयर कर लेता हूँ, एक celsius का और एक fahrenheit का, दो वेरिएबल ले लिया, सेल एफ ए एच। ठीक है, और ये दोनों मैंने क्या लिया, फ्लोटिंग लिया, क्योंकि celsius fahrenheit दोनों temperature डेसिमल में लिए जा सकते हैं। ठीक है, तो डेसिमल हमने डेटा टाइप ले लिया है। अब हमारे पास पहला चीज़ क्या है, इनपुट। ठीक है, इनपुट celsius.
ठीक है, तो celsius में temperature हम इनपुट करना चाहते हैं। यूज़र को हम एक मैसेज देंगे कि एंटर temperature इन celsius. तो यूज़र को मैसेज मैंने क्या दिया, एक temperature इनपुट करिए और किसमें इनपुट करिए, celsius में उसकी वैल्यू। यूज़र जो भी इनपुट करेगा उसको हमें रीड करना है, किसमें करना है, celsius वाले वेरिएबल में। सो स्कैन फंक्शन लगाएंगे, कुछ भी रीड करना होता है तो स्कैन एफ, और क्या यूज़ करेंगे, परसेंट एफ, क्योंकि ये सेल वैल्यू जो है फ्लोटिंग टाइप की है, तो percent F address of cell. ठीक है, तो जो भी यूज़र इनपुट करेगा वो इस वेरिएबल में चला जाएगा। इनपुट का कार्य हमारा हो गया। अब हमें इनपुट मिल गया, सेल की वैल्यू मिल गई। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, इस अपने लॉजिक से इसको fahrenheit की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। सो यानी क्या हो जाएगा, एफ की जगह हमने क्या लिया, F A H is equal to nine divided by five multiplied by, यही तो है, nine divided by five multiplied by C यानी celsius प्लस थर्टी टू, यही फार्मूला बनेगा। तो वही चीज़ मैं लॉजिक में यहाँ पे लिख लूँगा, logic to calculate Fahrenheit, Fahrenheit temperature calculate करने का लॉजिक। ठीक है, सो क्या लिख रहा हूँ मैं, F A H is equal to nine by five multiplied by C plus thirty two. एक ख़ास बात यहाँ पे ध्यान देने वाली है इस पूरे कैलकुलेशन में कि चूँकि हमने यहाँ पे फ्लोट ले रखा है, ठीक है, celsius और temperature की वैल्यू को, fahrenheit की वैल्यू को, ये वैल्यू जो डिवीजन है नाइन बाई फाइव अगर मैं लिखता हूँ तो ये इंटीजर डिवीजन दे देगा, ये इस बात का ध्यान रखिएगा। तो इसलिए चूँकि ये डेसिमल वैल्यू कैलकुलेट हो पूरा पॉइंट तक हम चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ फाइव पॉइंट ज़ीरो लिख देंगे। ठीक है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में एक भी डेसिमल हो गया तो ये इसका रिजल्ट डेसिमल में आएगा। अब पूरा जो भी कैलकुलेशन होगा वो तो आपका डेसिमल में होगा। ठीक है, बाकी कुछ अभी हम आपको बताएंगे जब टाइप कास्टिंग टाइप कन्वर्जन पढ़ेंगे तो इस तरीके की कुछ प्रॉब्लम्स और भी डिस्कस करेंगे आपके सामने। फिलहाल के लिए आप ये समझ लीजिए। ठीक है, तो ये हमारा लॉजिक कैलकुलेट हो गया, फार्मूला कैलकुलेट करने का। celsius की वैल्यू यहाँ पे मिलेगी और इससे हमारा एफ एच कैलकुलेट हो जाएगा। ठीक है, अब हमें क्या करना है, जो भी कैलकुलेट हुआ है उसको डिस्प्ले कर लेना है, यानी आउटपुट को डिस्प्ले करना है। डिस्प्ले आउटपुट, और आउटपुट में क्या डिस्प्ले करना है, एफ एच की वैल्यू। तो print F equivalent Fahrenheit is equal to percent F and F A H.
ठीक है, तो equivalent Fahrenheit is equal to percent F और एफ एच की जो भी वैल्यू होगी वो यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगी। अब हमने सारा कार्य खत्म हो गया, सीधा इस फंक्शन को क्लोज कर लेंगे। तो अगेन एग्जीक्यूशन देखते हैं इस प्रोग्राम का। सबसे पहले फाइल लिंक होगी, मेन से चालू होगा, दो फ्लोटिंग टाइप के वेरिएबल डिक्लेयर हो जाएंगे, यानी कौन-कौन से, एक सेल और एक एफ ए एच। मान के चलिए हंड्रेड पे है, मान के चलिए टू हंड्रेड पे, राइट। अब ये यूज़र को क्या मैसेज डिस्प्ले होगा कंसोल स्क्रीन पे, इंटर temperature इन celsius, ये पूरा मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा, ये वाला। यूज़र यहाँ पे जो भी इनपुट करेगा, मान के चलिए यूज़र यहाँ पे इनपुट करता है थ्री, ठीक है, तो थ्री वैल्यू किस में चली जाएगी, क्योंकि ये फ्लोटिंग है तो ऑटोमेटिकली थ्री पॉइंट ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। जैसे यूज़र ने इंटर प्रेस किया थ्री इनपुट करके, तो celsius की वैल्यू थ्री पॉइंट ज़ीरो हो गई। यहाँ पे हमें क्या रीड हुआ, थ्री पॉइंट ज़ीरो। नाउ अब लॉजिक के हिसाब से ये कैलकुलेट होगा, nine by five point zero multiplied by cell, cell की वैल्यू थ्री पॉइंट ज़ीरो यहाँ पे पुट हो जाएगी, प्लस थर्टी टू, जो भी रिजल्ट आएगा वो वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट होकर आ जाएगी और उसी वैल्यू को लास्ट में हम डिस्प्ले करा ले रहे हैं। तो आउटपुट में क्या डिस्प्ले हो जाएगा, equivalent Fahrenheit is equal to जो भी यहाँ पे वैल्यू है वो डिस्प्ले हो जाएगी, ठीक है। सो आई होप कि आपको इन अगेन देखिए तीन बातें हैं, input, logic, output, input, processing, output, ये आपके लगभग हर प्रोग्राम में रहेगा। आई होप कि आपको ये सारी बातें समझ में आ रही होंगी। अगर आपको वीडियो समझ में आ रहे हैं तो please like the video, share the videos and subscribe करना बिल्कुल नहीं भूलिए, ताकि हमारे आगे की वीडियोज़ भी आप तक पहुंचते रहें। This is all for today, thank you very much.